देर रात बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष के घर पहुंचते हैं और फिर बातचीत शुरू होती है। अब खबर ये आ रही थी कि JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद से lalan singh को हटाया जाएगा और उसके बाद lalan singh से जब मीडिया वाले बात करते हैं JDU कार्यालय के अंदर तो वो आग बबूले हो जाते हैं और फिर उसी दिन देर रात को nitish kumar lalan singh के घर पहुंचते हैं, वहां पर उनसे मुलाकात करते हैं, लगभग घंटों बातचीत होती है और फिर वो अपने घर चले जाते हैं। यानी कि जो lalan singh का अपना घर है बुद्धा कॉलोनी में, वहां पर nitish kumar उनसे मिलने आते हैं। रात के अंधेरे में ये मुलाकात होती है और ये मुलाकात बेहद खास बताई जा रही है। कहा यह भी जा रहा है कि nitish kumar lalan singh को मना रहे हैं कि आप मान जाइए, पद से इस्तीफा दे दीजिए, और lalan singh मानने को तैयार नहीं है, या फिर lalan singh से कुछ अंदरूनी बातचीत करनी होगी और nitish kumar ने सोचा होगा कि उनको अपने घर बुलाने से अच्छा है कि उन्हीं के घर चल के मिल लेते हैं। और ऐसे भी nitish kumar अपने पार्टी के नेताओं के घर अचानक से जाते रहते हैं, कभी अशोक चौधरी के घर तो कभी विजय चौधरी के घर, तो कभी वो अपने किसी पुराने नेता के घर पहुंच जाते हैं। तो JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष के घर तो जा ही सकते हैं और lalan singh के घर वो जाते हैं, उनसे मुलाकात करते हैं, बातचीत होती है, बहुत अंदरूनी बातचीत होती है। रात के अंधेरे में nitish kumar JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष lalan singh के घर जाते हैं उनसे मुलाकात करने, और बस बात यही है कि JDU के राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद से lalan singh को हटाने की बात चल रही है। कहा जा रहा है कि दिल्ली में 29 दिसंबर को जो बैठक होगी, राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक बुलाई गई है, लेकिन राष्ट्रीय परिषद की भी बैठक बुला ली गई है। और राष्ट्रीय परिषद की बैठक इसलिए बुलाई जाती है क्योंकि अगर पार्टी के संविधान में बदलाव करना हो तब परिषद की बैठक बुलाई जाती है, और रा-, अ, कार्यकारिणी की बैठक तो रूटीन होती है, हर साल बुलाई जाती है, तो वो रूटीन हो गई। लेकिन परिषद की बैठक बुलाना यानी कि पार्टी के संविधान में बदलाव करना, और पार्टी का संविधान बदलाव कैसे होता है तो राष्ट्रीय अध्यक्ष को बदला जाए, प्रदेश अध्यक्ष को बदला जाए, या फिर कुछ बड़ा निर्णय लिया जाए। तो अब बड़ा निर्णय क्या होगा वो तो खुद lalan singh बताएंगे, लेकिन nitish kumar lalan singh से मुलाकात करने गए थे और वहां पर अंदरूनी बातचीत हुई है। और अब बातचीत जो है वो सामने आएगी कि आखिर क्या बातचीत हुई है, वो तो lalan singh बताएंगे या फिर मुख्यमंत्री nitish kumar बताएंगे, क्योंकि बंद कमरे में यही दोनों थे और इन्हीं दोनों की बातचीत हुई है। हालांकि कहा यह भी गया कि lalan singh नाराज हैं nitish kumar से, वो उनसे मिलना नहीं चाहते, लेकिन ऐसी बातें अगर होती तो lalan singh दिल्ली में nitish kumar से मुलाकात नहीं किए होते। फिर lalan singh से nitish kumar खुद मुलाकात करने पहुंचते हैं और बहुत सारी बातचीत होती है। 2024 को लेकर बातचीत होती है, सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत होती है और उसके बाद पार्टी विस्तार पर चर्चा होती है। खास करके चर्चा इस बात को कि क्या चुनाव लड़ना आसान रहेगा राष्ट्रीय पद पर बैठे बैठते हुए। lalan singh खुद राष्ट्रीय अध्यक्ष का पद छोड़ना चाहते हैं क्योंकि उनको मुंगेर से चुनाव लड़ना है और ऐसे में चुनाव लड़ना और पार्टी को संभालना दोनों मुश्किल हो जाएगा। तो ये भी एक कड़ी जोड़ी जा रही है कि राष्ट्रीय अध्यक्ष के पद से वो हट सकते हैं। अब आगे देखिए क्या होता है। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.